नमस्कार दोस्तों, मैं सी Anoop Bhatia आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में, जिसका टाइटल है how to fill ITR 1 for the assessment year 2021। Because आप सबकी नॉलेज में है कि वित्त वर्ष 19-20 के संदर्भ में हमें असेसमेंट ईयर 20-21 में जो ITR भरनी है उसके अलग-अलग फॉर्म ITR-1 से लेकर के ITR 7 CBDT द्वारा नोटिफाई किए जा चुके हैं। तो आज इसी सीरीज की मैं शुरुआत कर रहा हूं आपके साथ ITR-1 की चर्चा के थ्रू। तो सबसे पहली बात दोस्तों, कवरेज क्या है हमारी आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में। Who can file ITR 1, ITR 1 कौन व्यक्ति, कौन असेसी फाइल कर सकता है। Who can't file ITR 1, ITR 1 कौन लोग फाइल नहीं कर सकते, यानी उनके लिए दूसरे फॉर्म एप्लीकेबल हैं, ITR 1 एप्लीकेबल नहीं है। What is the due date, ITR 1 भरने की last date क्या है दोस्तों। Whether mandatory e filing is required और नॉट, इस प्रश्न का भी उत्तर जानने की हम कोशिश करेंगे। And we will also have discussion on ITR-1 and respective precautions thereof. जो भी वहां पर मेरा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है उससे जो चीजें मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं वो बताने की कोशिश करूंगा। तो यहां से दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, who can file ITR 1 if you are a resident and ordinarily resident in India, यानी अगर आप नॉट ऑर्डिनरली रेजिडेंट हैं या आप नॉन रेजिडेंट हैं तो आप ITR 1 fill up नहीं कर सकते। If you have income under the head salaries but your total income does not exceed rupees 50 lakh, अगर आपकी टोटल इनकम 50 लाख रुपए तक है तब सर आप ITR 1 भर सकते हैं। लेकिन यदि 50 लाख रुपए से ज्यादा की जिस भी व्यक्ति की टोटल इनकम है, क्योंकि उसे अपनी एसेट्स लायबिलिटी का ब्यौरा देना होता है, तो ऐसा व्यक्ति ITR 1 नहीं भर सकता। If you are a family pensioner, अगर आप फैमिली पेंशनर हैं तो भी सर आपके लिए ITR 1 उपयुक्त फॉर्म है। If you have income from house property, यदि आपके पास में हाउस प्रॉपर्टी हेड से इनकम है लेकिन आपके पास में एक से ज्यादा मकान संपत्ति नहीं है और ना ही आपके पास में हाउस प्रॉपर्टी हेड में कैरी फॉरवर्ड करने के लिए कोई लॉसेज हैं, तो ऐसी परिस्थिति में भी आप ITR 1 का ऑप्शन अवेल कर सकते हैं। And if you have income under the head income from the other sources except winning from lottery and winning from horse races, अगर इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है, से for example interest income, dividend income, इस प्रकार की परिस्थिति में भी आप ITR 1 भर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास में अदर सोर्स में विनिंग फ्रॉम लॉटरी या विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेस संबंधी इनकम है तो सर आपके लिए ITR 1 उपयुक्त फॉर्म नहीं होगा। अब मैं आपसे बात करता हूं who can't file ITR 1, ITR 1 कौन व्यक्ति फाइल नहीं कर सकता। पहली बात, an assessee who has assets including financial interest in an entity located outside India. यदि आपकी इंडिया से बाहर कुछ संपत्तियां हैं तो ऐसी परिस्थिति में आप ITR 1 fill up करने के योग्य नहीं है। अब ITR 1 fill up करने के योग्य होना अच्छी बात है या नहीं है, क्योंकि ITR 1 में क्या है दोस्तों, डिस्क्लोजर्स कम जाते हैं, इसलिए ITR 1 generally preferable form होता है और ITR 2 में आपको डिटेल्स थोड़ी सी ज़्यादा देनी है, इसलिए लोग ये सोचते हैं कि नहीं साहब ITR 1 में ही निकल जाए मेरा काम तो अच्छा है। आप इस पर ना फोकस करिए कि आपके लिए कौन सा फॉर्म बेसिकली अच्छा रहेगा। आपकी जो इनकम की परिस्थितियां हैं उसके हिसाब से भारत सरकार जो डिटेल आपसे मांग रही है, मेरा ये कहना है वो डिटेल आपको देनी आवश्यक है। और यदि आप उन डिटेल्स को देने से बचेंगे भी तो भी सर भारत सरकार के पास सूचना के इतने स्रोत हैं कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पास इंडिया से बाहर लोकेटेड एसेट है और आप नहीं बताना चाह रहे, और कल भारत सरकार की नज़र में वो सूचना आई जाएगी किसी न किसी प्रकार से, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट में शेयरिंग होती है सर, तो ऐसी परिस्थिति में उस दिन आपके लिए समस्या पैदा हो सकती है। इसलिए सही फॉर्म का सिलेक्शन करना बहुत महत्वपूर्ण है। सो दूसरी बात, who can't file ITR 1, an assessee who has signing authority in an account located outside India. यदि भारत से बाहर किसी अकाउंट में आपके पास साइनिंग कैपेसिटी है तो आप ITR 1 नहीं भर सकते। Who has income from any source outside India, यदि आपका विदेश से कोई आय का स्रोत है तो ITR 1 नहीं भरी जा सकती। Who is a director in a company, आप किसी Indian private limited, public limited company में डायरेक्टर हैं तो भी दोस्तों ITR 1 आपके लिए उपयुक्त फॉर्म नहीं है। And one who held unlisted equity share, जिस व्यक्ति के पास में अनलिस्टेड इक्विटी शेयर हो, देखिए लिस्टेड शेयर की बात नहीं है, लिस्टेड है तो आप ITR 1 में आ सकते हैं, लेकिन अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है तो आप ITR 1 भरने के योग्य नहीं है, क्योंकि अनलिस्टेड इक्विटी शेयर के होल्डर होने की परिस्थिति में भारत सरकार स्पष्ट सूचना मांगती है, वहां पर ITR 2, ITR 3 as the किया जाएगा असेसी द्वारा। और यही लिस्ट दोस्तों फिर कंटिन्यू कर रहा हूं। Who is claiming relief under section 19, 90 and 91 of the Income Tax Act 1961। जो व्यक्ति डबल टैक्सेशन रिलीफ क्लेम करता है वो व्यक्ति भी दोस्तों ITR 1 फिलअप नहीं कर सकता। ऐसा कोई व्यक्ति जिसके पास में एग्रीकल्चर इनकम 5000 से ज्यादा की हो रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में, ऐसा असेसी भी सर ITR 1 नहीं फिलअप करेगा। ऐसा पर्सन जिसकी टोटल इनकम 50 लाख से ऊपर है, जैसा मैंने पहले भी बोला, ऐसा व्यक्ति भी सर ITR 1 भरने के योग्य नहीं है। And a person who has earned income by way of dividend above rupees 10 lakh, 10 lakh रुपए तक का डिविडेंड है तो आप ITR 1 भर सकते हैं, लेकिन यदि 10 लाख रुपए से ऊपर का डिविडेंड है, आपकी इनकम है फाइनेंशियल ईयर 19-20 की, तो ऐसी परिस्थिति में भी दोस्तों आप ITR 1 भरने के योग्य नहीं है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज ये निर्धारित करना था कि ITR 1 कौन भर सकता है कौन नहीं। तो I hope ये डिस्टिंग्विशमेंट अब आपको ध्यान रहेगा। तो दोस्तों यहां पर मैं अब आपके सामने प्रश्न का उत्तर लेना चाहता हूं, what is the due date? ITR 1 भरने की ड्यू डेट क्या है? फॉर्चुनेटली हर साल जो ये डेट 31 जुलाई 2020 होती है, उसे इस साल भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन सिनारियो में बढ़ा करके 30 नवंबर 2020 कर दिया है। ये है सर हमारी नॉर्मल ड्यू डेट, जिसे हम सेक्शन 139(1 की ड्यू डेट भी बोलते हैं।
लेकिन अगर किसी वजह से आप 30 नवंबर तक रिटर्न नहीं भर पाए तो आपके पास में सेक्शन 234 एफ की जो फीस लगती है वो फीस के साथ में 1000, 5000, 10000 एज द केस में भी, उसके साथ दोस्तों 31 मार्च 2021 तक भी ITR-1 भरने का ऑप्शन लागू रहेगा, इसमें कोई संशय नहीं है। अब यहाँ देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, is it mandatory to file ITR-1 online only? क्या ITR-1 online ही भरना है क्या? ये मैंडेटरी है? तो वैसे तो आप सब लोग अब ज़्यादातर ई फाइलिंग ऑफ रिटर्न ही कर रहे हैं, परंतु इस प्रश्न का स्पष्ट उत्तर यही है कि it is mandatory to file the ITRs online for all the registered taxpayers except for those who are above 80 years of age and do not have any income from business or profession. केवल ऐसे असेसीज जो 80 साल या उससे अधिक की आयु के हो गए रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में और जिनके पास बिजनेस प्रोफेशन की इनकम नहीं है, ये दोनों कंडीशन एक साथ पूरी होनी चाहिए कि आपकी उम्र 80 साल या उससे अधिक हो और as senior citizen, rather super senior citizen कहूँ तो, और आपके पास में कोई इनकम फ्रॉम बिजनेस प्रोफेशन नहीं है, तभी आप फिजिकल रिटर्न भर सकते हैं। अदरवाइज आपके लिए mandatory e filing of return करना जरूरी है। आइए दोस्तों, अब आपके साथ में मैं करता हूं डिस्कशन रिगार्डिंग द फॉर्म, क्या ITR-1 में क्या-क्या निटिग्रिटीज हैं, क्या डिटेल्स हैं जो हमें फिलअप करनी है। असेसमेंट ईयर 2021 ITR-1 जिसका प्यार से नाम सहज है, आपको पैन नंबर, अपना नाम, date of birth, Aadhaar number fill up करना है, mobile, email ID, address fill up करना है। मेरा सजेशन है sir, mobile number, email ID आप स्वयं का दें, अपने कंसल्टेंट का ना दें, ताकि कल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जब आपसे कम्युनिकेट करे तो आपके सीधे मोबाइल नंबर पर मैसेज आए, आपके ईमेल आईडी पर रिलेवेंट मेल आए, फिर आप अपने कंसल्टेंट को शेयर कर सकते हैं कि हाँ साहब ये मैसेज आ रहा है, प्लीज लुक इनटू दिस। इससे आपका भी ट्रैक अच्छा रहेगा। फिर आप कौन से सेक्शन में रिटर्न भर रहे हैं, 139(1 यानी रेगुलर रिटर्न, बिलेटेड रिटर्न भर रहे हैं, या आप अपनी रिटर्न को जब आपने ओरिजिनल भरी है तो कभी-कभी रिवाइज करने की आवश्यकता भी होती है, तो ऐसी परिस्थिति में रिवाइज रिटर्न भरी जा सकती है। इसी प्रकार से यदि कोई नोटिस आया उसके रिस्पॉन्स में आप रिटर्न भर रहे हैं तो ये भी सब्सिक्वेंट परिस्थितियों में आएगा। इनिशियल रिटर्न आप तो ये मान के चलिए अगर टाइमली भरेंगे तो 139(1 और बिलेटेड भरेंगे तो 139(4 आपको टिक करना है। यहाँ आप अपना नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट बताएंगे, state government, central government, public sector, pensioner, not applicable etcetera. अगर रिवाइज या डिफेक्टिव रिटर्न है तो पिछली रिटर्न की डिटेल्स यहाँ पर आपको देनी है और रिलेवेंट जो यूडीआईएन जिससे वो पर्टिकुलर, अ, ऑर्डर जनरेट हुआ है वो डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर भी आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा। ये जो दोस्तों आपके सामने रखना जा रहा हूँ सेकंड पोर्शन, ये पोर्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आया है फाइनेंस नंबर दो एक दो हज़ार उन्नीस की वजह से, क्योंकि भारत सरकार ने 139(1 सेक्शन में अमेंडमेंट करके एक सेवेंथ प्रोविजो इंसर्ट किया और ये बोला कि नीचे लिखे तीन व्यक्तियों के लिए अगर अदरवाइज रिटर्न भरने की आवश्यकता नहीं है परंतु वो इनमें से एक किसी क्राइटेरिया में आ जाते हैं तो उनके लिए रिटर्न भरना मैंडेटरी हो गया। अब अगर आप 139 वन में रिटर्न भरने के लिए अदरवाइज लाइबल नहीं है। अब आप बोलोगे भाटिया जी मैं लाइबल कब हूं? तो मेरा सरल सा सजेशन है सर, अगर आपकी income gross total income above exemption limit है, मैं ग्रॉस टोटल इनकम बोल रहा हूं यानी चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन लिए बिना, अगर आपकी ग्रॉस टोटल इनकम बिना चैप्टर सिक्स ए के साथ साथ 54 टू 54 जीबी की एग्जम्पशन जो हम कैपिटल गेन हेड्स में लेते हैं उनको लिए बिना भी अबव एग्जम्पशन लिमिट है। इसी प्रकार से टेन डबल ए सेस की एग्जम्पशन लिए बिना भी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट ढाई लाख से ऊपर है, तो आपके लिए रिटर्न भरना अदरवाइज भी मैंडेटरी। लेकिन मैं मान लूं कि आपकी ग्रॉस टोटल इनकम ढाई लाख से कम है, परंतु आप इन तीन में से किसी एक शर्त में आ गए तो आपके लिए रिटर्न भरना मैंडेटरी हो जाता है। क्या क्या कंडीशन है? Have you deposited amount or aggregate of the amount exceeding rupees 1 crore in one or more current account during the previous year? Yes या नो? यदि यस है तो यहां फिगर दीजिए। Have you incurred expenditure of an amount or aggregate of the amount exceeding rupees 2 lakh for a travel to a foreign country of yourself or any other person? Other person relative वो जरूर नहीं, आपने किसी भी व्यक्ति की विदेश यात्रा स्पॉन्सर करी है और आपका खर्चा दो लाख रुपए से ऊपर है, अगर आप हाँ बोलते हैं तो यहाँ अमाउंट फिलअप करिए। Have you incurred expenditure of amount or aggregate of the amount exceeding rupees 1 lakh? ये बड़ी जबरदस्त शर्त है। एक लाख रुपए से ज्यादा का भी यदि आपने इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पर खर्च किया है, यदि आपका उत्तर हाँ है तो ऐसी परिस्थिति में आपको हाँ फिलअप करके रिस्पेक्टिव अमाउंट यहां पर बतानी पड़ेगी। चलिए अब आपके साथ मैं रिटर्न के अगले पोर्शन पर चलता हूं। आपको सबसे पहले ग्रॉस टोटल इनकम में क्या-क्या डिटेल देनी है, अपनी सैलरी आप यहां बताएंगे, ठीक है। ग्रॉस सैलरी, ग्रॉस सैलरी का बाइफर्केशन लॉ पूछ रहा है आपसे, फॉर्म पूछ रहा है, सैलरी बताइए, परक्यूजिट बताइए, profit in lieu of salary बताइए। यदि आप सेक्शन 10 में कोई अलाउंसेज एग्जम्पशन के क्लेम करते हैं तो उन्हें यहाँ उल्लेखित करिए। फाइनली आपकी नेट सैलरी क्या होती है ये आपको बताना है। स्टैंडर्ड डिडक्शन, एंटरटेनमेंट अलाउंस या प्रोफेशनल टैक्स के नाम पर अगर आपको कोई डिडक्शन लेना है वो लीजिए। फाइनली आपकी सैलरी इनकम क्या आएगी वो यहां पर आपको बताना है। इसके साथ साथ सर आपको हाउस प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा करनी है तो ये बताना है कि क्या मेरी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, लेट आउट प्रॉपर्टी है या डीम्ड लेट आउट प्रॉपर्टी है। उस प्रॉपर्टी की डिटेल भी फॉर्म में मांगी जाएगी जैसे ही आप रिस्पेक्टिव ऑप्शन चूज करेंगे। फिर आपको ये बताना है साहब कि मेरा अगर किराए पर प्रॉपर्टी है तो मेरे को ग्रॉस रेंट उस पर कितना मिला, इसमें से अथॉरिटीज को क्या लोकल टैक्सेस दिए, इसको रिमेनिंग वैल्यू को हम एनुअल वैल्यू बोलते हैं। इसमें से 30% डिडक्शन लेने के साथ साथ आप इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल का डिडक्शन लेंगे। यदि कोई पुराना बकाया किराया आया है तो उसको जोड़ दीजिए और इस प्रकार आपकी income under the head house property determine होगी। इसके बाद दोस्तों आप income under the head house property जोड़ेंगे। यदि कोई डिडक्शन उसमें से लेना है, जैसे मान लीजिए फैमिली पेंशन का 1/3 या 15,000, विच एवर इज लोअर का डिडक्शन असेसी को मिलता है वो लेगा। इस प्रकार सर सैलरी, plus house property plus other source, तीन चीजें जोड़ करके आपकी जीटीआई आएगी। यानी बड़ा सरल सा मैसेज है, अगर आपके पास में पीजीबीपी या कैपिटल गेन हेड में इनकम है तो आप ITR-1 नहीं भर सकते, फिर आपको ITR 2 या 3 ऑप्ट फॉर करनी पड़ेगी। यहाँ देखिए दोस्तों, कुछ बदलाव किया गया है, क्योंकि हमें पता है कि कोविड नाइन्टीन सिनारियो के अंदर भारत सरकार ने कहा कि साहब अगर आपने चैप्टर सिक्स ए के कंट्रीब्यूशन फाइनेंशियल ईयर 19-20 के लिए 31 मार्च तक नहीं किए तो कोई बात नहीं, अगर आपने 30 जून तक भी कर दिए और अब उसको बढ़ा करके 31 जुलाई कर दिया तो हम आपको तो भी उस पीरियड में 1 अप्रैल से 31 जुलाई के बीच किए गए कंट्रीब्यूशन का डिडक्शन दे देंगे। तो यहाँ पर आपसे एक स्पष्ट बात पूछी है, whether you have made any investment deposit payment between 1 अप्रैल 20 से 30 जून 20, इसे भी करेक्ट करके 31 जुलाई सरकार कर लेगी। For the purpose of claiming any deduction under part B of chapter six A, यदि आपका उत्तर हाँ है तो एक शेड्यूल डी आई है जो हमें फिलअप करना है। उसके अलावा जो रिस्पेक्टिव डिडक्शंस आप जहां भी क्लेम करते हैं वो रिस्पेक्टिव अमाउंट्स आप फिलअप करते जाइए, eighty T T A, eighty T T B, eighty C, eighty double G, और फाइनली यहाँ आपकी टोटल डिडक्शंस की अमाउंट दोस्तों निकल आएगी। और देखिए, अगर आपने फर्दर कोई एग्जाम्प्ट इनकम रिपोर्ट कर रहे हैं तो उसका ड्रॉप डाउन के थ्रू आप ई फाइलिंग फैसिलिटी में रिलेवेंट क्लॉज चूज करेंगे, से फॉर एग्जांपल डिविडेंड इनकम, और यहाँ उसके बाद आपको कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स पेएबल के नॉर्मल टैक्स कितना देना है, रिबेट आप कितनी क्लेम कर रहे हैं, टैक्स आफ्टर रिबेट कितना है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस कितना आएगा, टोटल टैक्स एंड सेस कितना होता है, यदि कोई डबल टैक्स कोई आप रिलीफ 89 में क्लेम कर रहे हैं तो वो लीजिए, 234 एबीसी का ब्याज कितना बनता है वो दीजिए, 234 एफ में फीस कितनी है वो अमाउंट मेंशन करिए, टोटल टैक्स इंटरेस्ट फीस निकल जाएगी। इसके हिसाब से आपने जो टैक्स पे कर दिया, क्या आपका अमाउंट टैक्स पेएबल है तो वो यहाँ आएगा, और यदि रिफंड आपको बनता है ड्यू तो वो यहाँ पर मेंशन कर दिया जाएगा। अब ये जो इंफॉर्मेशन है पार्टी की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ आपको अपना बैंक डिटेल देना है और देखिए क्या बोल रहा है फॉर्म, कह रहा है detail of all bank account handle in India at any time during the previous year. तो जितने भी बैंक अकाउंट हैं सर, फॉर्म तो यही कह रहा है आप सारे बैंक अकाउंट बताइए। अगर आपने कोई बैंक अकाउंट नहीं बताया और कल भारत सरकार की नज़र में वो बैंक अकाउंट आएगा, क्योंकि पैन नंबर की लिंकिंग से अब बैंक अकाउंट नंबर सारे ट्रेस होते हैं और उस खाते में कुछ ट्रांजेक्शन हुए हैं, तो वो पर्टिकुलर बैंक अकाउंट आपके लिए प्रॉब्लम कर सकता है, पहली बात। दूसरी बात ये सर कि बैंक अकाउंट नंबर डालते समय कुछ लोग गलती करते हैं कि अकाउंट नंबर सही नहीं डालते, उसकी वजह से जब कोई व्यक्ति रिफंड क्लेम करता है तो रिफंड क्लेम करते समय उसका रिफंड आने में कई बार दिक्कत आती है, टेक्निकल प्रॉब्लम रहती है। इसलिए मेरा ये कहना है कि बैंक अकाउंट नंबर को दो बार चेक करें फिर आप इंसर्ट करें। आगे देखिए, details of advance tax and self assessment tax, और इसी प्रकार से टीडीएस टीसीएस की डिटेल भी आपको फिलअप करनी है, वो आपके 26 एएस में ऑटोमेटिकली मिल जाती है, एक्सेप्ट एट सेल्फ असेसमेंट, वो क्योंकि आप जनरली रिटर्न भरते समय डिसाइड करते हैं तो वहां पर आप उस अमाउंट को तय कर सकते हैं।
यहाँ मैंने आपके साथ में जो ऊपर चैप्टर सिक्स है यानी डिडक्शंस फ्रॉम जीटीआई, एक शेड्यूल डीआई की बात करी थी, वो शेड्यूल डीआई है जिसमें सरकार ये बोल रही है कि अच्छा ये सारे डिडक्शन जो हम क्लेम करते हैं इसमें से eligible amount of deduction during the financial year 19-20 कितनी है और 1 अप्रैल 20 से 30 जून 20, जिसे मैं बोल रहा हूँ 31 जुलाई कर दिया जाएगा, 31 जुलाई के बीच में कितने अमाउंट है वो आपको इस पर्टिकुलर शेड्यूल के अंदर यहाँ पर रिस्पेक्टिवली मेंशन करना है। मान लीजिए आपने कोई कंट्रीब्यूशन इस पीरियड में किया ही नहीं तो कुछ नहीं फिलअप करना, फिर यहाँ पर जो डिटेल्स हैं केवल वही फिलअप कर दीजिए। ओके, ये दोस्तों सिंपल लास्ट verification पोर्शन है जहां आप अपना नाम, अपने पिताजी का नाम, इंडिविजुअल की कैपेसिटी में हम रिटर्न भरते हैं ITR 1, पैन नंबर अपना मेंशन करें। सिग्नेचर आपको तभी करना है जब फिजिकल भरेंगे। आजकल हम आधार ओटीपी के थ्रू रिटर्न ई वेरीफाई करा देते हैं, इसलिए वो यहाँ पर कोई विशेष महत्वपूर्ण बात नहीं रहती। अंत में दोस्तों मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं मुझे सुनने के लिए। मैं आशा करता हूं ये पर्टिकुलर वीडियो आपको ITR 1 भरने में निश्चित रूप से मददगार होगी। यदि आपके ITR 1 भरने से संबंधित कोई प्रश्न हो तो आप मुझे लिख सकते हैं। इसी प्रकार से सर मैं ITR 2, 3, 4, 5, 6, 7 पर भी आने वाले समय में छोटे-छोटे वीडियोस बना करके आपके सामने आऊँगा। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।